आज के इस सेशन में हम मिनरल आइडेंटिफिकेशन का कुछ आपको शॉर्टकट ट्रिक बताएँगे। इस शॉर्टकट ट्रिक के माध्यम से आपको मिनरल जो प्रॉपर्टी याद रखना दोस्तों बहुत ही आसान हो जाएँगे। ओके, तो दोस्तों क्या क्या वो ट्रिक है दोस्तों, ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ आपको ये वीडियो दो भागों में देखने को मिलेंगे। एक भागों में दोस्तों, इस भाग में जनरली आपको फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में एक शॉर्टकट ट्रिक दूँगा दोस्तों। इस ट्रिक को आप याद रखते ही दुनिया में किसी भी mineral about 80 to 90 percent of mineral का आपको फिजिकल जो प्रॉपर्टी है आसानी से आप याद रख पाओगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो पहले आता है हमारा क्या क्या प्रॉपर्टी। पहले फिजिकल प्रॉपर्टी में दोस्तों कलर आता है, ओके। उसके बाद दोस्तों हमारा फिजिकल प्रॉपर्टी में लस्चर आता है, उसके बाद streak, cleavage, hardness, hardness, specific gravity, gravity, ये दोस्तों फिजिकल प्रॉपर्टी होते हैं। लेकिन यहाँ पे दोस्तों ये हार्डनेस जो है, यहाँ इसको थोड़ा याद रखना पड़ेगा, इसके लिए कोई शॉर्टकट ट्रिक नहीं है, ओके, थोड़ा याद रखना पड़ेगा दोस्तों। लेकिन बाकी सारे जो आपको बताऊँगा दोस्तों इस क्लास में आपका कवर हो जाएगा कि किसका कलर क्या होगा, किसका लस्चर क्या होगा दोस्तों, स्ट्रेक किसका कैसे होगा, ओके, स्पेसिफिक ग्रेविटी किसका हाई होगा और किसका लो होगा, इसके बारे में आज के क्लास में मैं आपको सब कुछ बता दूँगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं कलर से ही। Identification, identify colour of a mineral from its composition. आपको कैसे कंपोजिशन से एक मिनरल का क्या कलर बनेगा आपको पता लग जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के टॉपिक कलर को लेके, ओके। तो दुनिया में एक याद रख लीजिए, all the cation, all the cation are, cation are generally colourless, okay. ये पॉइंट पहले आपको याद रखना होगा। एग्जाम्पल में लिखना चाहूँगा कौन कौन cation, Z N two plus, सभी मैक्सिमम 80% कैटायन सभी दोस्तों कलरलेस होते हैं। Z N two plus, P B two plus, आप लिख लीजिए K plus, C A two plus, N A two plus, okay, N S three four plus, okay, तो L three plus, M G two plus, titanium four plus, M G two plus, N H three two plus, okay. तो दोस्तों यही है दोस्तों, ये सभी कैटायन क्या होते हैं कि कलरलेस होते हैं, एक्सेप्ट दो चार कैटायन ऐसे होते हैं तो इनका दोस्तों कलर आपको देखने को मिल जाएगा, ओके। एक्सेप्ट क्या है दोस्तों, कुछ कैटायन लाइक थ्री प्लस कुछ कैटायन ऑक्सीडेशन स्टेट दिखाते हैं, ऑक्सीडेशन, और कुछ दोस्तों टू प्लस ऑक्सीडेशन होता है, आपको पता ही होगा एफी रिच जो टू प्लस ऑक्सीडेशन स्टेट दिखाते हैं और निकेल जनरली आपको ग्रीन कलर का मिनरल दिखाएँगे दोस्तों, ग्रीन कलर। ओके, और एमएन और कोबाल्ट ये दोस्तों दोनों जो मिनरल हैं ये जनरली पिंक कलर दिखाते हैं दोस्तों, पिंक। और क्रोमाई sorry C R chromium plus जो सी यू होते हैं ये जनरली आपको ब्लू कलर दिखाएँगे दोस्तों, ब्लू कलर। कहने का मतलब क्या है, कहीं पे भी अगर ये कंपोनेंट मिल रहा है दोस्तों, इसका अगर एफी रिच मिल रहा है तो वो ग्रीन दिखाते हैं। ओके, ग्रीन कलर। एफी जो ऑक्सीडेशन टू प्लस ऑक्सीडेशन वाला का कलर क्या है दोस्तों, ग्रीनिश कलर। एमएन का क्या है दोस्तों, पिंकिश कलर। और थ्री प्लस ऑक्सीडेशन में V C R generally green colour दिखाते हैं दोस्तों। और एफी दोस्तों आपको येलो टू रेड कलर दिखाएगा। ओके, येलो टू रेड। तो आपको यहाँ पे मतलब 50% तो समझ में आ गया होगा। जहाँ पे अगर एफी टू प्लस का टाइम रहेगा वो दोस्तों ग्रीन कलर दिखेगा, जहाँ पे दोस्तों एम एन का टाइम रहेगा पिंक कलर दिखेगा, और जहाँ पे दोस्तों एम जी का टाइम रहेगा वहाँ पे कलरलेस हो जाएगा और व्हाइट दिखेगा, क्योंकि आपको अभी एग्जाम्पल भी देने वाला हूँ दोस्तों। ये पहला मेरा पॉइंट है। उसके बाद दोस्तों इसका दूसरा जो पॉइंट है, सभी कैटायन तो कलरलेस होते हैं, लेकिन 20% कैटायन दोस्तों कलर रहते हैं, जिनमें से सी आर भी एफ ई ये दोस्तों कलर होते हैं। अगर वहाँ पे अगर एफ ई रहा, F C, F E two plus oxidation state में रहा तो दोस्तों वो भी ग्रीन कलर दिखाएगा, क्योंकि आपको भी पता है कि दुनिया में जितने भी अनायन होते हैं वो कलरलेस होते हैं। All anion, all anion are generally colourless और अनायन आर कलरलेस। देखिए दोस्तों S O four two minus, N O three minus, C L minus, B R minus, जितने भी होते हैं S O three minus, okay, ये दोस्तों सभी कलरलेस होते हैं। और ओ एच बियरिंग का आपको कलर, ये O H bearing can not predict, okay, can not predict the colour. कहीं पे भी अगर ओ एच, कोई भी मिनरल पे ओ एच बियरिंग मिनरल मिल रहा है तो दोस्तों उसका कलर आप प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। तो दुनिया में जितने भी अनायन आपको देखने को मिलते हैं वो कलरलेस होते हैं, S O four, C L minus, B R minus, okay. तो जनरली अगर एक कंपाउंड पे, एक मिनरल पे, एक मिनरल पे आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा दोस्तों, एक मिनरल पे आपको एक कैटायन, एक दोस्तों अनायन। तो अनायन का तो दोस्तों कलर नहीं है, अनायन, अनायन का नो कलर। अगर कैटायन का कुछ कलर होगा तो दोस्तों ये काटायन की वजह से ही यहाँ पे आपको कलर देखने को मिलेगा। अगर कोई भी मिनरल, एक एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे कि एक एग्जांपल है M G two S I O four. दोस्तों यहाँ पे एम जी का कलर दोस्तों नहीं है, एम जी टू प्लस में कलर नहीं रहता है। ओके, तो दोस्तों यहाँ पे आपको जनरली कलरलेस ही देखने को मिलेगा। ओके, जिसको हम फोस्टेराइट बोलते हैं। लेकिन F E two S I O four में दोस्तों एफ ई का कलर क्या होता है, ग्रीन। ओके, इसके कारण दोस्तों जो ओलिविन होता है, फाइलाइट होता है, वो दोस्तों आपको ग्रीनिश कलर में देखने को मिलेगा। ओके, उसके बाद पायरोक्सिन भी आप एग्जांपल ले सकते हो, पायरोक्सिन। ओके, एंस्टाटाइट का भी एग्जांपल ले सकते हो। पायरोक्सिन का एंस्टाटाइट वेराइटी टाइट जो वेराइटी उसका कॉम्पोजिशन क्या है दोस्तों, M G two S I two O six. M G का कलर क्या है दोस्तों, कलरलेस है और व्हाइट है, तो एंस्टाटाइट का कलर क्या दिखेगा दोस्तों, व्हाइट आपको देखने को मिलेगा। ओके दोस्तों, जनरली काटायन का ही कलर होता है। लाइक आपको फेरोसिलाइट के बारे में यहाँ पे बताऊंगा, F E R R O ferrosilite. तो इसका कॉम्पोजिशन क्या है दोस्तों, F E two S I two O six. तो एफ ई का कलर क्या है दोस्तों, ग्रीन। ओके, इनका कलर नहीं होता है, एस आई का तो कलर नहीं होता है, तो एफ ई का कलर ग्रीन के वजह से दोस्तों आपको यहाँ पे ग्रीन पायरोक्सिन आपको ग्रीन कलर में देखने को मिलेगा, ग्रीन पायरोक्सिन। हाइपरसिन का भी ले लीजिए, यहाँ पे भी दोस्तों एफी रिच होता है, तो एफी रिच के कारण ये भी दोस्तों आपको ग्रीन कलर में देखने को मिलेगा। तो यही है कलर कॉम्पोजिशन। कॉम्पोजिशन को याद रख के ही, मतलब कि कैटायन का कौन सा क्या क्या कलर है उसको याद रखते ही आपको ये टोटल कलर के बारे में एक आइडिया हो जाएगा। All anion are colourless, all तीन point, all anion are colourless, all cation are also colourless, cation are colourless except कुछ कैटायन होते हैं लाइक वेनाडियम, क्रोमियम, आयरन और कुछ टू प्लस ऑक्सीडेशन स्टेट वाला होते हैं, ferrous, nickel, Mn, cobalt, Cr, Cu.
ये दोस्तों इनका कलर होता है। इनके जो कलर के हिसाब से दोस्तों उस मिनरल का कलर कॉम्पोजिशन डिफाइंड होता है। ओके, ये थोड़ा ट्रिक आप याद रख लीजिएगा। आप अप्लाई कर सकते हैं सभी मिनरल पे दोस्तों। आप बोलोगे सर यहाँ पे तो एक्सेप्शन कुछ आ रहा है। हाँ दोस्तों एक्सेप्शन भी आएगा क्योंकि कलर डिपेंड भी होता है। ये तो अगर प्योर होगा, अगर मटेरियल प्योर होगा तो आपको ऐसा कलर दिखेगा, लेकिन एक मिनरल होता है जो कि फाइलाइट, लेकिन इस फाइलाइट के साथ F E two S I O four phyllite के साथ दोस्तों कुछ इंप्योरिटी ऐड हुआ है, इंप्योरिटी ऐड हुआ है, तो दोस्तों इसका कलर फिर से चेंज हो जाएगा। तो यही है कलर का प्रॉपर्टी। तो अगर प्योर मिनरल होगा, प्योर फाइलाइट होगा तो डेफिनेटली ग्रीन कलर, लेकिन फाइलाइट के साथ अगर कुछ एक्स्ट्रा मटेरियल ऐड हुआ है तो कलर दोस्तों थोड़ा इंप्योरिटी, जो भी इंप्योरिटी होगा उसका अगर कुछ कलर है तो उसके हिसाब से ही कलर डेवलप होगा। तो दोस्तों अभी हम देखते हैं, ये तो गया कलर के हिसाब से, थोड़ा देख लेना कौन सा कैटायन का कौन सा कलर है ताकि आपको समझ में आ जाए। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों लस्चर। याद रखिएगा दुनिया में जितने भी सिलिकेट रिच मिनरल होते हैं उनका लस्चर दोस्तों विट्रियस होता है। About 85% of silicate mineral, 85 to 90% of silicate mineral जितने भी होते हैं, 90% ऑफ सिलिकेट मिनरल, उनका दोस्तों जो लस्चर होता है विट्रियस लस्चर, विट्रियस लस्चर। दोस्तों जनरली कुछ मिनरल होते हैं जैसे कि माइका, माइका का दोस्तों पर्ल लस्चर, कुछ मिनरल होते हैं ड्राउजी और ग्रीसी लस्चर दिखाते हैं, लेकिन maximum 85% of silicate, 80 to 95, more than 90% of silicate are generally crystallize in SiO2 and their lustre is, lustre is vitreous lustre दोस्तों। ओके, यही है दोस्तों लस्चर का प्रॉपर्टी जितने भी दुनिया में आप देख रहे हो। लेकिन अगर ऑक्साइड के बारे में सर्च कर रहे हो, ऑक्साइड का, ऑक्साइड मिनरल का दोस्तों लस्चर अलग-अलग आ जाएगा। ओके, ये जनरली सिलिकेट के बारे में बताया क्योंकि आपको अभी 90% जो मिनरल को याद रखना होंगे वो दोस्तों सभी सिलिकेट मिनरल के ही मिनरल होते हैं, सिलिकेट ग्रुप को मिनरल होते हैं। तो दुनिया में जितने भी सिलिकेट अगर कंपोजिशन में सिलिकेट मिल रहा है तो उनका दोस्तों जो लस्चर होगा विट्रियस लस्चर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा दोस्तों। उसके बाद हमारा स्ट्रेक, स्ट्रेक का भी सेम प्रॉपर्टी होता है दोस्तों। स्ट्रेक का क्या है, दुनिया में जितने भी सिलिकेट मिनरल होते हैं उनका जो स्ट्रेक होता है दोस्तों व्हाइट होता है दुनिया में। अगर वो ऑक्साइड मिनरल हो गया तो उसका स्ट्रेक अलग होगा दोस्तों। लेकिन जितने भी दुनिया में सिलिकेट रिच मिनरल होते हैं जैसे क्वार्ट्ज से लेके आपको ओलिविन तक, जहां पे सिलिकेट थोड़ा बहुत भी मतलब कम ज्यादा वहां पे आपको मिल जाता है, उसका दोस्तों जो स्ट्रेक होगा दोस्तों वो व्हाइट होगा। दुनिया में 85% सिलिकेट मिनरल का, 85, मोर देन 85, 90% सिलिकेट मिनरल का दोस्तों जो स्ट्रेक होता है दोस्तों जनरली वो व्हाइट होता है। ओके, तो आपको स्ट्रेक के बारे में बताया, आपको लस्टर के बारे में बताया, कलर के बारे में बताया। अब हम देखते हैं दोस्तों क्लीवेज के बारे में। ओके, जनरली दुनिया में क्लीवेज मतलब एक स्प्लिटिंग प्रॉपर्टी है in a regular plane, splitting of mineral, splitting of a mineral in a regular plane और in a weak bonding of the crystal, regular plane और वीक बॉन्डिंग। दोस्तों जहां पे वीक बॉन्डिंग होता है जनरली वहां पे मतलब कि क्लीवेज देखने को मिलता है। ये splitting in a regular pattern में होता है दोस्तों। ओके, और जनरली आप याद रखिएगा वो ही मिनरल के पास क्लीवेज होगा जिनका हार्डनेस दोस्तों सेवन से नीचे होगा। ओके, जिनका hardness the mineral, mineral hardness अगर लेस देन हो रहा है, सात से लेस देन होगा, सात से कम होगा दोस्तों, मिनरल हार्डनेस क्या होगा, सात से अगर कम है तो आपको क्लीवेज देखने को मिलेगा, क्लीवेज आपको देखने को मिलेगा दोस्तों। अगर मिनरल का हार्डनेस सात से ज्यादा हो गया, मिनरल हार्डनेस अगर सात से ज्यादा हो गया तो दोस्तों यहां पे क्लीवेज एब्सेंट, क्लीवेज एब्सेंट। दोस्तों ये भी एवरेज 90% मिनरल पे आप अप्लाई कर सकते हो ये रूल, लेकिन कुछ कुछ मिनरल पे दोस्तों, कुछ कुछ मिनरल का क्लीवेज आठ होता है, लेकिन सॉरी हार्डनेस आठ होता है, लेकिन वहां पे आपको क्लीवेज नहीं दिखेगा, सॉरी क्लीवेज आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि टोपाज, टोपाज पे दोस्तों आपको क्लीवेज देखने को मिलता है वेदर दी हार्डनेस is आठ, इसका हार्डनेस आठ होता है फिर भी आपको क्लीवेज फाउंड। ये दोस्तों एक्सेप्शन है क्योंकि inorganic chemistry full of exception, cleavage present. कहने का मतलब आप थोड़ा इसको ध्यान रखिए, कोई भी मिनरल अबाउट 90% मिनरल पे ये अप्लाई हो सकता है। कोई भी मिनरल का अगर हार्डनेस सात से कम है, हार्डनेस दोस्तों क्या होगा, सात से कम होगा तो दोस्तों क्लीवेज प्रेजेंट। एक मिनरल होता है इसे ये उसका हार्डनेस अगर सात से कम होगा क्लीवेज फाउंड, अगर सात से दोस्तों ज्यादा होगा तो cleavage absent, cleavage absent. Exception are everywhere. Okay, example topaz में दोस्तों आपको क्लीवेज देखने को मिलता है। और क्लीवेज कहां कहां में, जिसका हार्डनेस दोस्तों टाल्क हो गया, जिप्सम हो गया, कैल्साइट, फ्लोराइट, अपाटाइट, ऑर्थोक्लेज, क्वार्ट्ज। दोस्तों यहाँ पे आपको क्लीवेज देखने को मिलेगा, लेकिन कोई भी मिनरल अगर कोरंडम हो गया, डायमंड हो, डायमंड हो गया दोस्तों, वहाँ पे भी आपको कुछ एक्सेप्शन मिलेगा दोस्तों। ऑक्टाहेड्रल क्लीवेज यहाँ पे प्रेजेंट है, डायमंड पे भी क्लीवेज है दोस्तों, डायमंड पे क्लीवेज है, टोपाज पे क्लीवेज प्रेजेंट है। लेकिन बहुत सारे मिनरल जिनका हार्डनेस दोस्तों सात से ज्यादा हो जाता है, जैसे कि दोस्तों क्वार्ट्ज, सॉरी क्वार्ट्ज पे दोस्तों क्लीवेज नहीं दिखेगा, क्वार्ट्ज पे क्योंकि सात से सात या सात से ऊपर क्वार्ट्ज से क्लीवेज नहीं दिखेगा। उसके बाद ओलिविन से क्लीवेज नहीं दिखेगा दोस्तों। तो याद रखिएगा जिसका भी हार्डनेस सात से कम है तो क्लीवेज देखने को मिलेगा अबाउट 80% मिनरल पे। सभी मिनरल पे कभी-कभी जो एक्सेप्शन होगा दोस्तों मैं बता दूँगा कहाँ पे एक्सेप्शन है, जैसे कि टोपाज पे दोस्तों क्लीवेज देखने को मिलता है, डायमंड इनका हार्डनेस दोस्तों आठ है, डायमंड का दस है, फिर भी क्लीवेज देखने को मिलता है। यहाँ पे एग्जाम्पल आप लेना चाहते हैं तो ओलिविन का ले सकते हैं, गार्नेट का ले सकते हैं। गार्नेट में आपको क्लीवेज देखने को नहीं मिलेगा, उसका हार्डनेस दोस्तों सेवन साढ़े सात हार्डनेस है। ओके, तो दोस्तों ये है क्लीवेज का ट्रिक, जिसका हार्डनेस सात से कम है तो क्लीवेज देखने को मिलता है। एवरेज दोस्तों जिसका हार्डनेस सात से ज्यादा है तो क्लीवेज आपको वहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। एग्जाम्पल गार्नेट, ओलिविन, क्वार्ट्ज। उसके बाद दोस्तों हार्डनेस, हार्डनेस के लिए कोई फॉर्मूला नहीं, हार्डनेस थोड़ा आपको याद रखना पड़ेगा। ओके, हार्डनेस जैसे ही क्वार्ट्ज का साथ है इसका दोस्तों, ये कभी-कभी मतलब कि कहाँ पे ये बन रहा है उसी एनवायरनमेंट के ऊपर डिपेंडेंट है। ओके, जैसे कि quartz S I O two, S I O two ऊपर में ही बनना चाहिए, अगर ऊपर में फॉर्मेशन हो रहा है तो उसका हार्डनेस सही रहेगा दोस्तों। ओके, अगर ओलिविन दोस्तों, ओलिविन अगर ऊपर में फॉर्मेशन होगा, कभी तो ऐसे फॉर्मेशन नहीं होगा, लेकिन ओलिविन ऑल्टर होकर फॉर्मेशन करेगा। ओके, एमजी रिच रॉक दोस्तों ग्रेट डेप्थ में फॉर्मेशन हो तो उसका हार्डनेस दोस्तों जनरली ज्यादा हाई होता है। लेकिन एमजी रिच रॉक अगर मतलब कि लो सालो डेप्थ में आपको देखने को मिल रहा है, एमजी रिच रॉक अगर सालो डेप्थ में देखने को मिल रहा है, इसका मतलब यहाँ पे आपको लो हार्डनेस वाला मिनरल मिलेगा। दोस्तों इसका कोई ट्रिक नहीं, जितने भी सिलिकेट मिनरल का आपको यहाँ पे पढ़ने के लिए चांस मिलेगा दोस्तों, प्लीज उसका थोड़ा हार्डनेस थोड़ा देख लेना, इंपॉर्टेंट भी है। लेकिन ये ट्रिक याद कर सकते हैं, जो अगर एमजी रिच मिनरल अर्थ के सालो डेप्थ में हो रहा है तो हार्डनेस डिक्रीज होने वाला का बहुत ही चांसेस होता है, क्योंकि एमजी रिच उसके एनवायरनमेंट में बहुत ही हाई हार्डनेस देता है, जैसे कि ओलिविन हो गया। क्वार्ट्ज दोस्तों सालो डेप्थ एनवायरनमेंट में बनता है, तो सालो डेप्थ एनवायरनमेंट सही एनवायरनमेंट में ये बन रहा है तो दोस्तों उसका हार्डनेस दोस्तों, अ, मतलब कि सात होता है। ओके, कुछ कुछ मिनरल दोस्तों जैसे कि क्लोराइड, क्लोराइड में एमजी कंटेंट है, लेकिन फॉर्मेशन क्या हो, कहाँ पे हो रहा है दोस्तों, ऊपर, ऊपर हाइट में हो रहा है। ओके, तो इसके कारण दोस्तों क्लोराइड का हार्डनेस थोड़ा डिक्रीज होता है। तो हार्डनेस के लिए कोई ट्रिक नहीं है दोस्तों, तो थोड़ा इसको याद रख लेना। तो आगे बढ़ते हैं। आगे दोस्तों हमारा क्या होता है, स्पेसिफिक ग्रेविटी। दोस्तों अर्थ को भी आपको पता होगा, कुछ मिनरल दोस्तों सालो डेप्थ में फॉर्मेशन होते हैं, एस आई एल। कुछ मिनरल दोस्तों ग्रेट डेप्थ में फॉर्मेशन होते हैं जहां पे एमजी, जो कि ग्रेट डेप्थ में हमारा जो भी रॉक और एलिमेंटल कंपोजिशन होता है एमजीएफई और सालो डेप्थ में एसआईएल। कोई भी मिनरल अगर ग्रेट डेप्थ से बन रहा है तो उसका दोस्तों स्पेसिफिक ग्रेविटी हाई होता है। ओके, हाई स्पेसिफिक ग्रेविटी, कुछ दोस्तों लो स्पेसिफिक ग्रेविटी। जो भी मिनरल ग्रेट डेप्थ से फॉर्मेशन होता है, जनरली जो भी मिनरल ग्रेट डेप्थ से फॉर्मेशन होता है तो उसका दोस्तों high specific gravity. Great depth, great depth मतलब यहाँ पे कौन सा मिनरल का कॉम्पोजिशन होगा, जनरली एमजीएफई। कोई भी मिनरल अगर एमजीएफई रिच रहता है तो उसका हाई स्पेसिफिक ग्रेविटी। कोई भी मिनरल अगर यार्ली क्रिस्टलाइज कर रहा है, यार्ली क्रिस्टलाइज कर रहा है तो दोस्तों वो क्या होगा, हाई स्पेसिफिक ग्रेविटी। जैसे कि एग्जांपल आप ओलिविन को ले सकते हो, ओलिविन को ले सकते हो। कोई भी मिनरल अगर लेट क्रिस्टलाइज कर रहा है, जैसे कि बाउंस रिएक्शन सीरीज आप देखे होंगे, ऊपर में दोस्तों आपका ओलिविन रहता है, नीचे में दोस्तों आपका एस आई ओ टू, ये दोस्तों लेट। कोई भी मिनरल अगर लेट कूलिंग और क्रिस्टलाइजेशन कर रहा है तो उस वहां पे दोस्तों low specific gravity, late crystallization. नीचे की लो टेम्परेचर मिनरल, लो, ये दोस्तों high temperature bearing mineral, high temperature bearing mineral, ये दोस्तों आपका low temperature bearing mineral. Okay, low temperature bearing mineral का क्या होता है दोस्तों, स्पेसिफिक ग्रेविटी थोड़ा लो होता है। इतना याद रखिए, इतना सारा झंझट नहीं है। कोई भी मिनरल आप देखिए, मिनरल का कॉम्पोजिशन को अटैक कीजिए। कॉम्पोजिशन क्या है, कॉम्पोजिशन अगर मिनरल पे ज्यादातर एफ ई एम जी आपको मिल रहा है देखने को लिए तो दोस्तों high specific gravity, high specific gravity. अगर मिनरल पे दोस्तों कॉम्पोजिशन पे एस आई एल आपको देखने को मिल रहा है तो ये दोस्तों लो स्पेसिफिक ग्रेविटी। एग्जाम्पल मैं देना चाहूंगा यहाँ पे दोस्तों, ओलिविन का ले लीजिए, ओलिविन, पायरोक्सिन का ले लीजिए, आम्फीबोल का ले लीजिए, क्योंकि ये सारे जो मिनरल बोल रहा हूं वो दोस्तों ग्रेट डेप्थ में फॉर्मेशन होते हैं, ग्रेट टेम्परेचर में फॉर्मेशन होते हैं। ओके, कंपोजिशन भी एमजीएफ ही है, बस इसके कारण याली क्रिस्टलाइज भी करते हैं दोस्तों। लेकिन कुछ मिनरल होते हैं जो लो स्पेसिफिक ग्रेविटी, मतलब उन, उनका कंपोजिशन क्या होगा, S I O two. Example आप ले लीजिए, एग्जाम्पल आप क्वार्ट्ज, और एग्जाम्पल क्या लेंगे दोस्तों, फेल्डस्पार, क्वार्ट्ज, फेल्डस्पार, माइका, ये सब दोस्तों आप एग्जाम्पल ले सकते हैं। ओके, ये सब दोस्तों लो स्पेसिफिक ग्रेविटी मटेरियल है, ये दोस्तों हाई स्पेसिफिक ग्रेविटी हमारा मटेरियल है। तो आपको याद रह जाएगा दोस्तों किसका स्पेसिफिक ग्रेविटी, क्लीवेज आपको स्पेसिफिक ग्रेविटी के बारे में थोड़ा आइडिया दिया, MGFE high specific gravity, S I L low specific gravity. उसके बाद दोस्तों क्लीवेज, क्लीवेज के बारे में आइडिया दिया गया, स्ट्रेक, लस्टर, कलर, इन सभी के बारे में दोस्तों आइडिया दिया गया। तो यहाँ पे एक्सेप्शन हो सकते हैं, लेकिन ये जो आइडिया मैंने दिया दोस्तों ये किसी भी बुक में लिखा नहीं हो, होता है, ये जस्ट प्रैक्टिस के वजह से एक शॉर्टकट ट्रिक हमारे इंस्टीट्यूट का ही है। ओके, हम जब प्रिपरेशन करते थे तो इसी शॉर्टकट ट्रिक को हम यूटिलाइज करते थे दोस्तों, हमारे लिए, मतलब कि हम ही ये इसको निकाल चुके हैं। ओके, तो दोस्तों थोड़ा इसको ध्यान में रखना, लेकिन ये नाइन्टी, नाइन्टी परसेंट मिनरल पे आप यूटिलाइज कर सकते हो, इसको आप 90% मिनरल पे ये ट्रिक अप्लाई कर सकते हो, लेकिन 10% में नहीं होगा। ओके, तो आप ये मत बोलना कि सर सभी मिनरल पे क्यों नहीं होता है। सभी मिनरल में कुछ कुछ एक्स्ट्रा चेंजेस होता है दोस्तों, केमिकल प्रॉपर्टी चेंजेस, क्योंकि आप इनऑर्गेनिक को पढ़-, पढ़ाई कर रहे हो तो इनऑर्गेनिक में लोड्स ऑफ एक्सेप्शन होता है। ओके, तो दोस्तों कलर याद रखना, आपका lustre, strength, cleavage, hardness, specific gravity, तो इसी तरीके से आप याद रख सकते हो। Thank you दोस्तों।